नमस्कार, आज रविवार का दिन है तो सबसे पहले हम सूर्य देवता को नमन करते हैं। ओम सूर्याय नमः, ओम आदित्य नमः, ओम वासुदेवाय नमः। आज रविवार के दिन हम कुछ ऐसे उपाय करने जा रहे हैं जिनसे आपकी किस्मत खुल जाएगी। कुंडली में सूर्य मजबूत हो तो जीवन में सुख संपत्ति आती है, वहीं अगर सूर्य कमजोर हो तो बने बनाए काम भी बिगड़ने लग जाते हैं। तो अगर आपके काम बिगड़ रहे हैं तो कुछ ऐसे खास उपाय हैं जिनसे ये सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी। हिंदू धर्म में हर दिन किसी न किसी देवता को समर्पित होता है, तो रविवार का दिन सूर्य देव की आराधना के लिए सबसे उत्तम माना गया है। ज्योतिष में सूर्य देव को ग्रहों का राजा कहा जाता है। सूर्य देव की कृपा होना तो जीवन में खूब तरक्की इंसान करता है और हमेशा उसका स्वास्थ्य अच्छा बना रहता है। तो देखें वह उपाय कौन से हैं। रविवार के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और साफ स्वच्छ कपड़े पहनें। इसके बाद सूर्य देवता को अर्घ्य दें। अर्घ्य देते हुए ओम सूर्याय नमः, ओम वासुदेवाय नमः, ओम आदित्य नमः मंत्र का उच्चारण जरूर करें। इससे सूर्य देवता जल्द प्रसन्न होंगे और आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। देसी घी का दीपक जलाना ना भूलें। रविवार के दिन घर के बाहरी दरवाजे के दोनों तरफ देसी घी का दीपक जलाना बहुत ही शुभ माना जाता है। मान्यता है कि इससे घी का दीपक जलाने से सूर्यदेव के साथ साथ माता लक्ष्मी भी प्रसन्न होती है। धन प्राप्ति के लिए सबसे बेहद उत्तम माना गया है। नंबर थर्ड, चंदन का तिलक जरूर लगाएं। रविवार के दिन अगर आप बाहर जा रहे हैं तो चंदन का तिलक लगाना ना भूलें। इससे क्या होगा, जिस काम के लिए भी आप बाहर जा रहे हैं वो जल्द ही पूरा होगा। इसके अलावा इस दिन आपको नारंगी रंग के कपड़े पहनने चाहिए, क्योंकि सूर्य देवता का जो पसंदीदा कलर है वह नारंगी है। अगर नारंगी ना हो तो उससे मिलता जुलता आप लाल रंग का कपड़ा भी पहन सकते हैं। मान्यता है कि अगर रविवार के दिन व्रत किया जाए और सच्चे मन से आराधना की जाए तो व्यक्ति की मनोकामना पूरी होती है। तो आइए जानते हैं कि कितने रविवार व्रत करने चाहिए और क्यों करने चाहिए। सूर्य देव के व्रत के लाभ। शास्त्रों के अनुसार लगातार एक वर्ष तक हर रविवार ये व्रत करने से हर तरह की शारीरिक पीड़ा से मुक्ति मिलती है। तीस या बारह रविवार तक इस व्रत को करने के भी विशेष लाभ हैं। शास्त्रों में लिखा है कि सूर्य का व्रत करने से काया निरोगी तो होती ही है, साथ ही अशुभ फल भी शुभ फल में बदल जाते हैं। अगर इस दिन व्रत कथा भी सुनी जाए तो इससे मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। साथ ही मान सम्मान, धन, यश तथा उत्तम स्वास्थ्य की प्राप्ति भी होती है। तो व्रत करने की विधि और जान लेते हैं। इस व्रत को करने से पहले ये संकल्प लेना जरूरी है कि कितने रविवार ये व्रत किया जाएगा। उसके बाद आने वाले रविवार से इसे शुरू कर सकते हैं। रविवार सुबह नारंगी रंग के कपड़े या लाल रंग के कपड़े पहनकर सूर्य मंत्र का जाप करना चाहिए। इसके बाद सूर्य देव को जल, रक्त, चंदन, अक्षत, लाल पुष्प और दुर्वा से अर्घ्य देकर पूजन करें। भोजन सूर्यास्त के बाद ही करें और इसमें गेहूं की रोटी, दलिया, दूध, दही और घी का उपयोग आप कर सकते हैं। व्रत रखकर अच्छा भोजन जरूर खाना चाहिए, जिससे आपके शरीर को भरपूर ऊर्जा मिलती रहे। भोजन में आप इस दिन नमक बिल्कुल भी प्रयोग में ना लें। इस दिन चावल में दूध और गुड़ मिलाकर खाने से सूर्य के बुरे प्रभाव आप पर नहीं पड़ेंगे। रविवार को भी ऐसे कौन से काम है जो आपको बिल्कुल नहीं करने चाहिए? रविवार को तेल और नमक का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। मांस मदिरा से दूरी बना के रखें, बाल नहीं कटवाएं, तेल की मालिश भी ना करें, तांबे की धातु से बनी वस्तु ना खरीदें और ना ही बेचें। नीला, काला और ग्रे रंग के कपड़े बिल्कुल भी नहीं पहने। यदि जरूरी ना हो तो जूते पहनने से भी बचें। ऐसा कोई काम ना करें जिसमें दूध को जलाया गया हो। इसके अलावा जो सबसे ज़्यादा लाभदायक होता है वह नित्य रोज सुबह उठकर अच्छे से स्नान पूजा करके सूर्य देवता को जल देना। तो सूर्य देवता को जल देने के बहुत सारे लाभ हैं, इनमें से कुछ लाभ मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहूँगी। विवाह होने में अगर देरी हो रही हो तो रोज़ सूर्य देवता को जल देने से अच्छे रिश्ते आते हैं। सूर्य को, भगवान को नित्य जल देने से मान सम्मान में वृद्धि होती है। सूर्य भगवान को जल देने से भाग्योदय होता है। इसके अलावा सूर्य भगवान को जल देने से आपकी जो काया होती है वह निरोगी होती है, नौकरी में लाभ होता है, नौकरी लगती है। अगर आपको किसी भी प्रकार का रोग है तो आपको सूर्य देवता को रोज जल अर्पित अवश्य रूप से करना चाहिए। तो देखा आपने, ये कुछ ऐसे उपाय हैं जिन्हें अपनाकर आप सूर्य देवता को प्रसन्न कर सकते हैं और सूर्य देवता प्रसन्न होकर आपकी सभी मनोकामनाओं को अवश्य रूप से पूरा करते हैं।